और फेल में रहा हुआ चार्ट का स्ट्रक्शर देख रहा हूँ तो अल्रेडी stock के अंदर higher level से weakness हमें देखने को मिल चुकी है और stock अभी देखते हैं तो 11% के आज़ पास का अल्रेडी correction देखने को मिल चुका है अब थोड़ी बड़ी time frame का अगर मैं chart का structure देखता हूं तो chart का structure अभी भी बहुत ही बैतरीन है lifetime high लगाया था last month में और अभी थोड़ा correction हमें देखने को मिल रहा है weekly time frame का अभी chart का structure देखता हूं तो यहां पर ऐसा लग रहा है कि यह fall शायद आने वाले दिनों में और भी continue हो सकता है क्योंकि correction clearly देखने को मिल रहा है weakness हमें clearly देखने को मिल रहा है और बढ़िया जो buying level है जो long term के इसाब से भी अगर किसी को buy करना है तो वो 3000, 3150 और उसके नीचे के आसपास के कुछ level है ठीक है so PI industry में अभी तो यहां पर कोई अच्छे buying level है नहीं कि यहां से कोई अच्छा bounce मुझे दिखाई नहीं दे रहा है अभी आने वाले दिनों में results भी आपको देखने को मिलने वाला है dividend भी declare हुआ है पांच रुपे का पर जिस तरह के chart का structure बना हुआ है अभी और भी lower level आपको stock के अंदर देखने को मिलेगा अब यहां से 3720 के ऊपर अगर sustain करना चालू कर देना तो फिर गिरावट थम सकती है और वापस से stock के अंदर lifetime high तक जाने के chances बन सकते हैं पर अभी जिस तरह के chart के structure देखने को मिल रहा है है मुझे ऐसा लगता है कि और भी थोड़ी weakness हमें आने वाले दिनों में देखने को मिलने वाली है तो मैं जिस तरह से यहां पर जिस तरह का chart का structure में यहां पर देख रहा हूँ आने वाले दिनों में 3150 के आसपास अगर आपको यह stocks देखने को मिल जाए तो वहां पर 100% quantity में किसी को भी काम करना है तो आप जरूर से काम कर सकते हो और फिर closing basis के उपर आपको एक stop loss maintain करना है वो है 3000 रुपेस का अगर यह stock के अंदर fall हमें देखने को मिलता है तो छोड़िएगा मत यह stock को बहुत ही बढ़िया opportunity देगा आने वाले दिनों में तो काम जरूर से कीजिएगा और जिस तरह से मैंने आपको levels बताया है वो level के उपर price action भी आप लोग जरूर से देखिएगा मुझे पता है कि जो buying level suggest किये है वो काफी दूर है पर दूसरे कोई buying level है नहीं तो वो level का weight करना चाहिए और उसी level के उपर fresh new long position अगर long term के लिए भी अगर बनानी है तो आप जरूर से बना सकते हो